अभी हम करने जा रहे हैं example number 12 इसमें क्या है वो देखिए और समझिए और फिर हम इसे solve करके देखेंगे ठीक है example number 12 में find the least number that must be added to this so as to get a perfect square also find the square root of the perfect square हमें क्या करना है वो कम से कम number है जो इसमें add किया जाए कि वो जो add करने पर जो नया number आए वो एक perfect square number हो तो वो number कौन सा है जो इसमें add करें और वो number जो sum करने पर हमें number मिले वो एक perfect square हो फिर also find the square root of the perfect square अब उसका जो perfect square number हमें मिला है उसका square root भी get करना है तो ये बिल्कुल जैसे 10th question के अंदर था कि इसमें क्या subtract किया जाए तो लेकिन ये है इसमें क्या add किया जाए 10th में और 11th में हमने कुछ subtract करने पर हमें number मिला था और जो 12th है इसके अंदर कुछ न कुछ add करने पर हमें number मिलना चाहिए ऐसा case है तो ये मैं example से अलग तरीके से कराऊंगा hope so आपको वो समझ में आएगा पसंद आएगा तो चलिए करते हैं ठीक है example number 12 तो इसका square root है वो get करते हैं last step में थोड़ा अलग करेंगे हम समझाएंगे आप जब करेंगे तो फिर 2, 2 जा 4, 3, 3 जा 9, 4, 4 जा 16, 5 जा 25, 4, 4 जा 16 ही बड़ी value आगे तो उसे कम 3, 3, 3 जा 9 तो 13 माइनस 9 आया 4 और उपर से उतारेंगे pair 3 यहाँ पर आया है तो 3 के अंदर 3 ही पलस करेंगे 6 आया एक नमबर आने वाला है और नहीं पता कौन सा है एक डिजिन हमने यहाँ छोड़ी एक डिजिन यहाँ छोड़ी 6 फाइजा 30, 6 जा 36 इस बार हमें 6 पर ही स्टार्ट करना है लेकिन नीचे जो आएगा ना वो बड़ी value होनी चाहिए इस 400 से तो 6 से 6 करते हैं 6 जा 36, 6, 3, 6, 36, 36, 3, 39 तो यह तो छोटी value आ रही है छोटी value नहीं चाहिए हमें क्या subtract करना है वो case नहीं करना क्या add करना है case यह है तो फिर 67 लेकिते है 7, 7 जा 49, 9, 4 7 जा 42, and 4, 46 तो 469 हम इसमें लेंगे बड़ी value यहां 7 लिया, 7, 10 अभी इसमें से इसको minus करें, 9-0, 9, 6-0, 6, ठीक है? तो 69 वो नंबर है जो की हम अगर इसमें add करते तो यह perfect square नंबर होता, ठीक है ना? So, the required number is 69 और 69 होने के बाद हमें उसका square root भी get करना है हमने 1300 में 69 को plus करना है, तो 1369 आता है और इसका square root 1369 का वही होगा जो की हमने यहां लिया 37 ठीक है? तो यह दो जो है, नहीं, यह नहीं, एक तो यह हमारा answer हुआ और एक यह हमारा answer हुआ, यह दो हमारे answer हुए ठीक है? तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में, समझ में आ गया होगा, याद रखिएगा इसमें बड़ी value लेनी है, छोटी नहीं और इसमें से इसको minus करना है, इसमें से इसको minus करके गलती मत करना कि 10-91 कर दो, 9-63 कर दो, और आगे वाला कुछ भी click दिया, ऐसा हम मत करना कोई दिक्कत है तो कमेंट बॉक्स में जरूर कहिए, मैं सोल्ड करने की पूरी कोशिश करूँगा, बाई!